पोको एफन यूजर्स के लिए MIUI 12 का स्टेबल पाप्लिक बिल्ड तो रोल आउट होना सुरू हो चुका है पर यह बिल्ड आल्टिमेट बिल्ड नहीं है तो आज हम बात करेंगे उन इस्यूज के बारे में एंड कुछ फिक्स के बारे में स्नाप्ड्रागन 845 चीप सेट होने के बावजूद भी यह पे पोको एफन में शूपर वल्ड पेपर ओफिशियली डिसेबल्ड देखने के लिए मिल चाता है बिकस अप रिदूशिंग सिस्टेम इवाइ स्टीकिनेस एंड फ्लिकरिंग नॉट तो अरी यह पे एक सिंपल सा सॉल्यूशन है पर अप्टर एनिब्लिंग सुपर वल्ड पेपर सिस्टेम इवाइ उतना स्मूद एक्स्प्रियंस अपको प्रुवाइड नहीं कर पाएग आपको डेस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल चाहेगा अप्र इंस्टोलिंग अल् ट्री एप्स यू निद टो ओपन सिस्टेम थेम्स एप और आपको चले आना है माइ पेज में नाव टैप अन वाल पेपर्स आपको शुपर वाल पेपर मेनू देखने के लिए मिल च अञ Правाई नंबर 2 एंरड़ेअ टेन फूल स्क्रीन जेस्टर्स रेडमी के लगबग सारे डिवासेज में लाइक जिन डिवासेज को मिल सारे डिवासेस में मिल चुका है पर पीवाको के डिवासेज में एंड रडली एडर्मी,K20,K20 प्रो में, जहाँपे भी häको लांचर ह Universal Full Screen Bar, Bottom of Screen में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा और साथ में System Animation भी Missing है तो Full Screen Gestures एनेबल करने के लिए आपकी डिवाइस प्री रूटेड होना चाहिए बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोग Poco Launcher 3.0 Update के लिए वेट कर लीजिए क्योंकि वही अच्छा रहेगा रूट से जादा बहतर चोईस है वह एक नॉर्मल इूजर के लिए So First Thing, You need to open Magisk Manager and आपको Modules section में चले आना है Tap on Install from Storage and then Select करना है Meme UI 12 Alpha System Launcher आपको ये वाला फाइल Description Box में देखने के लिए मिल जाएगा आप वहाँ से डाउनलोड करेंगे तो आपको ये वाला फोल्डर डाउनलोड section में ही देखने के लिए मिल जाएगा ये फाइल successfully flash होने के बाद आपको manually एक बार device को reboot कर लेना है device switch on होने के बाद home screen में आपको pinch करना है या फिर tap and hold किया रहना है then tap on settings more section आपको सीधा home screen settings में ले जाएगा यहां से आपको default launcher को change करके system launcher चूज कर लेना है I repeat POCO launcher से आपको default launcher I mean system launcher में swap कर लेना है after doing that full screen gesture temporarily काम नहीं करेगा तो आपको एक बार फिर से reboot पे click कर देना है after rebooting is completed I mean reboot हो जाने के बाद simply home screen को pinch करके आप home screen settings में चले आएगे and यहां से आप बाकी सारे options को customize कर पाएंगे and आपको universal navigation bar भी enable and visible साथ में working देखने के लिए मिल जाएगा and benefit यह है साथ में आपको MIUI 12 का all brand new system animations like app deletion animation recent screen animation I mean recent window opening animation सब कुछ properly working देखने के लिए मिल जाएगा and last thing जो लोग normally updater से update करके MIUI 11 से MIUI 12 में आए है उन लोग के लिए मैं एक बात बाताना चाहूंगा के आप लोग अगर system में lag या फिर sticking issue के सामना कर रहे हैं तो आप एक बर factory reset कर लीजिए अच्छा रहेगा क्योंकि इससे यह होगा के system एक बर फिर से refresh हो जाएगा and सारे new additions and updates perfectly work करना चालू हो जाएगा दिन आपको 2-3 दिन के अंदर smooth and clean UI देखने के लिए मिल जाएगा क्योंकि अगर आप MIUI वर्सन update करते हो या फिर change करते हो या फिर Android वर्सन update करते हो या फिर change करते हो तो ऐसा होता है कि आपको 2-3 दिन लगातार use करना होगा ताकि system भी refresh हो जाए and अच्छे से काम करने लगे for your kind information अगर आप factory reset करेंगे तो आपका सारा files, data files, pictures, videos, music सब कुछ delete हो जाएगा if अगर contacts आप email में save करते हैं तो फिर से restore हो जाएगा अगर आप contacts phone पे save करते हैं तो आप पहले उसको export कर लीजिए दिन सारे data files back up करने के बाद ही आप reset कीजिएगा तो आज के लिए फिर मिलते हैं किसी नए topic के साथ फिर मिलते हैं किसी new video के साथ तब तक के लिए stay tuned and be happy, bye bye हुआ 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 है